आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं what is difference between wake and awake. Wake और awake में क्या डिफरेंस होता है वो हम लोग देखने वाले हैं। एक व्यूअर का कमेंट आया हुआ था कि सर इस दोनों में क्या डिफरेंस होता है वो मुझे समझाइए। तो अगर आपको भी किसी टॉपिक में डाउट है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो आपका वर्ड है wake, ठीक, और ये जो वर्ड है आपका awake, इस दोनों में डिफरेंस है क्या, कैसे हम लोग डिफरेंस को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, पहचान सकते हैं। तो देखिए ये जो आपका फर्स्ट वाला है यानी wake जो है वो आपका एक्शन है। वो क्या है आपका गाइस, एक्शन है। फर्स्ट वाला क्या है गाइस आपका, एक्शन है। और सेकंड वाला क्या है आपका, वो है आपका स्टेट। स्टेट यानी स्थिति, स्टेट यानी स्थिति। अगर स्टेट आपको नहीं समझ में आता है तो आप यहाँ पे कंडीशन लिख लीजिए, ठीक है, कंडीशन। और हिंदी अगर आप लिखना चाहते हैं तो यहाँ पे लिख लीजिए स्थिति, ठीक है। तो यहाँ पे आप स्थिति को भी लिख लीजिए। तो wake आपका एक्शन होता है, awake आपका क्या होता है, स्टेट या फिर कंडीशन। तो अभी भी आपको समझ नहीं आ रहा होगा तो मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में समझाता हूँ। देखिए awake गाइस होता है आपका स्टेट यानी कंडीशन, जिसको हम लोग स्थिति कह सकते हैं। जैसे कोई सोया हुआ है, कोई जगा हुआ है, तो वो उसका क्या है गाइस, स्थिति है। क्या है, स्थिति है। वो किस कंडीशन में अभी, तो जगा हुआ है, सोया हुआ है, है ना। तो हम लोग क्या बता रहे हैं, वो स्थिति बता रहे हैं। तो वहां पे हम लोग awake का यूज करेंगे। लेकिन कोई किसी को जगा रहा है या फिर आप जाग रहे हैं तो वहां पे आपको wake का ही यूज करना है, क्योंकि वहां पे एक्शन हो रहा है। तो गाइस जहां पे एक्शन होगा वहां पे हम लोग wake का यूज करेंगे, और जहां पे स्टेट या फिर कंडीशन के बारे में बात किया जाएगा तो वहां पे awake का यूज करेंगे। कुछ एग्जांपल की ओर ले चलता हूं, फिर आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो गाइस एग्जांपल नंबर देखिए वन आपका क्या है, क्या वह जगा हुआ है। क्या एग्जांपल है आपका, मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ, उसको ट्रांसलेट भी कर देता हूँ। देखिए, क्या वह जगा हुआ है। आप किसी से पूछ रहे हैं कि क्या वह जगा हुआ है, तो यहाँ पे आप क्या कर रहे हैं, उसका स्थिति पूछ रहे हैं कि क्या वह जगा हुआ है। तो यहाँ पे आप उसका कंडीशन पूछ रहे हैं यानी स्थिति पूछ रहे हैं कि वो सोया है कि जगा हुआ है। तो यहाँ पे आपको awake का ही यूज करना पड़ेगा। तो क्या हो जाएगा, is he, is he awake, is he awake, क्या वह जगा हुआ है। तो क्या हो जाएगा, is he awake. क्या हो जाएगा, is he awake, क्या वह जगा हुआ है। तो यहाँ पे आप स्थिति के बारे में बात कर रहे थे, तो इसलिए यहाँ पे आपने awake का यूज किया है। अब जैसे इसका रिप्लाई देना होगा कि हाँ वह जगा हुआ है, हाँ वह जगा हुआ है। तो यहाँ पे भी देखिए आप क्या कर रहे हैं, उसका स्टेट के बारे में आप जानकारी दे रहे हैं कि हाँ वो अभी जगा हुआ है, है ना, सोया नहीं है, हाँ वह जगा हुआ है। तो इसको कैसे बनाएंगे, यस, ठीक, यस वह जगा हुआ है, he is awake, he is awake, yes he is awake, वह जगा हुआ है। तो यहाँ पे भी आप क्या कर रहे हैं, कंडीशन यानी स्थिति को शो कर रहे हैं, इसीलिए यहाँ पे awake का यूज किया गया। अब कुछ आपको मैं wake का भी एग्जाम्पल करवा देता हूँ, फिर आपको और अच्छे से ये क्लियर हो जाएगा। तो देखिए जैसे उसे एग्जाम्पल के लिए उसे सुबह, उसे सुबह छः बजे उठा देना। अगर आप किसी को बोलते हैं कि उसे सुबह छः बजे उठा देना, उठा देना, तो यहाँ पे आप कंडीशन के बारे में बात नहीं कर रहे हैं। तो गाइज यहाँ पे आप कंडीशन के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे आप स्थिति के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे एक्शन होगा। क्या एक्शन होगा, तो कोई उसे उठाएगा जा करके, कितना बजे, तो छह बजे जाकर के उसे सुबह में कोई उसको उठाएगा, सुबह में छह बजे जाकर के उसे कोई उठाएगा, तो यहाँ पे उठाने का एक्शन होगा, ठीक है, उसको जगाएगा, तो यहाँ पे एक्शन होगा। तो जब भी एक्शन होगा तो वहां पे wake का यूज आपको करना है। अगर उठाने का काम कर रहे हैं या फिर उठने का काम कर रहे हैं, देन वहां पे आपको wake का यूज करना पड़ेगा। आई होप कि आपको समझ आ रहा होगा, ठीक है। तो इसको कैसे बनाएंगे, तो इसको ट्रांसलेट कर लेते हैं। तो आप चाहें तो प्लीज लगा लीजिए, क्योंकि आप किसी को रिक्वेस्ट करेंगे कि है ना कि उसे आप सुबह छः बजे उठा दीजिएगा, तो आप उसको रिक्वेस्ट करेंगे, है ना। तो please wake him up, wake him, wake him up, please wake him up, wake him up at six in the morning, in the morning. I hope guys कि आपको थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा होगा। wake का एक एग्जांपल मैं आपको और देता हूं, फिर आपको और अच्छे से ये क्लियर हो जाएगा। अब जैसे अगर आप बोलना चाहते हैं मैं सात बजे सुबह उठता हूं, तो इसको कैसे ट्रांसलेट किया जाएगा, तो चलिए इसको भी मैं आपको बना करके दिखाता हूं। देखिए मैं सुबह सात बजे, सात बजे उठता हूं, ठीक, मैं सुबह सात बजे उठता हूं, मैं सुबह सात बजे उठता हूं, तो क्या हो जाएगा, I wake up, I wake up, I wake up at seven in the morning, in the morning. तो यहाँ पे आप क्या कर रहे हैं, उठने का एक्शन कर रहे हैं। यहाँ पे आप सोया हुआ, जगा हुआ या फिर कुछ यहाँ पे आप स्थिति यानी कंडीशन यानी स्टेट के बारे में कोई भी जानकारी नहीं दे रहे हैं, बल्कि यहाँ पे एक्शन के बारे में बात किया जा रहा है। तो यहाँ पे आपको wake का यूज करना है। तो I hope guys कि आप लोगों को डिफरेंस समझ में आ गया होगा wake और awake में। अगर समझ में आ गया तो वीडियो को करना है लाइक, अगर समझ में नहीं आया तो नीचे कमेंट करिएगा, मैं आपको फिर से समझाऊंगा। ओके, तो गाइस आप कमेंट जरूर करिएगा, आप जो भी कमेंट करिएगा आपको उसका रिप्लाई जरूर मिलेगा। यकीन ना हो तो कमेंट करके चेक कर ले। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पे सेलेक्ट कर ले। तो गाइस मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Thanks for watching, bye bye, take care and have fun.